हलो दोस्तो आज हम यमी चीजी बर्गर बनाना सीखेंगे सबसे पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और बेल आइकन को दबाना ना भूनना दो कच्चे आलू लिये हैं जिसको छील के काट लिया है गाजर, फ्रेंच बीन्स, पत्ता गोबी, प्याज और शिमलामिच सभी को महीन काट लिया है अब एक पैन में तेल गरम करने के लिए रख देंगे फिर हम इसमें डालेंगे प्याज इसे दो मिनिट तक के लिए पका लेना है फिर इसमें डालेंगे फ्रेंच बीन्स, गाजर, आलू सारी चीज़ों को अच्छे से हमें सौते कर लेना है फिर डालेंगे इसमें स्वादनु सरनमक और अच्छे से इसे मिला लेंगे अब जब ये आदा पक चुका है हम इसमें डालेंगे पत्ता गोबी और कैपसिकम और अच्छे से मिलाके, ढखकर इसे पक्ने के लिए रख देंगे खोल के बीच में चेक कर लेना है फिर से चमच घुमा लेना है अब डालेंगे इसमें एक चुथाई टी स्पून हल्दी पाउडर एक टेबल स्पून चिली पाउडर और अच्छे से इसे मिला लेंगे और फिर से डखकन लगा के पकने के लिए रख देंगे आप सोच रहे होंगे दोस्तों जिगना हमेशा इजी रेसिपीज बताती है और आज ये क्या लेकर बैटी है लेकिन यकीन मानिए उबली हुई सबजियें से ज़्यादा ये बहुत ही टेस्टी और यमी लगती है एक बार ये आप जरूर ट्राइ करिएगा मैंने इसमें एक टेबल स्पून चिली और एड़ कर ली है अब इसे अच्छे से मिला के धनिया डाल के मिक्स कर लेना है हम इसे कोर्सले स्मैश कर लेंगे और एक बार अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कॉन फ्ला अच्छे से मिला के इसे थंड़ा ओने के लिए रख देंगे उसी के बाद हम इसकी टिकी बना लेंगे चलिए मेयो स्प्रेड बना लेते हैं वन फोथ कप मेयोनीज लिया है उसी में हम डालेंगे वन फोथ कप टमेटो कैचप एक टेबल स्पून ओरेगयन और चिली फ्लेक्स और इसे अच्छे से मिला लेंगे हमारा मेयो स्प्रेड बन के तयार है दोस्तो चलिए अब बेजीज सौते कर लेते हैं एक टेबल स्पून बटर ले लेना है उसी में हम डाल देंगे एक टेबल स्पून ओरेगयन और चिली फ्लेक्स फिर हम डालेंगे कटा हुआ प्याज और बेल पेपर्स दो मिनिट के लिए हमें इसे सौते कर लेना है और हमारा मेयो स्प्रेड है वो इसमें दो टेबल स्पून एड़ कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे हमारी वेजीज बनके तयार है हमारी बर्गर की जो साइज है उसी के हिसाब से हम टिकी बना लेनी है थोड़ी इसे मोटी रखियेगा एक बोल ले लिया है इसमें मैदव और पाने मिला खेस लरी तयार कर लेंगे दिखने में थिक और फ्लोइंग कंसिस्टनसी वाले होनी चाहिए अब टिकी इसमें डिप कर लेंगे और ब्रेड क्रम्स में इसे रूल कर लेना है इसी प्रकर हम बाकी की टिकी भी रेडी कर लेंगे और तेल में तर लेंगे हमारी टिकी बन के तयार है आप देख सकते हैं ये कितने क्रिस्पी और यमी बनी है चलिए मैं इसकी आवाज आपको सुना देती हूँ बर्गर के ब्रेड को दो हिस्सों में काट लेना है अब बटर लगा लेंगे और तभी पर थोड़ा इसे लाइट ब्राउन होने तक सेख लेना है अब इसके उपर मेयो स्प्रेड लगा लेंगे फिर लखेंगे लट्यूस टिकी रख देनी है सौटेड बेजीज प्लेस कर देने है उसके उपर रखेंगे चीज स्लाइस और कवर कर लेंगे हमारा यमी बर्गर बनके तयार है दोस्तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलना प्लीज सब्सक्राइब कर देनी है